गुड मॉर्निंग बच्चों आपके बीच में क्या रखा हुआ है गोली यह आप ही लोगों ने बनाई है ना अच्छा जो जो बच्चा नहीं बना के लाया है वो और गोली बना के लेके आएगा ठीक है हर बच्चा दस-दस गोली बना के लेके आएगा तो अब हर बच्चे के पास कितनी गोली हो गई दस और दस मतलब क्या बताया मैंने दस मतलब एक दहाई यानि कि तुम लोग के पास सब के पास क्या क्या है एक दहाई कितनी गोलिया है एक दहाई गोली एक दहाई का मतलब होता है कोई भी चीज जब हम दस का बंडल या गठर बनाके रख लें अपने पास उसको कहते एक दहाई अब सत्य प्रकाश के पास कितनी है एक दहाई ठीक है दिलशाथ के पास कितनी है एक दहाई तो अभी जैसे एक इकाई में एक और जोड़ा तो कितना बन गया दो कितना बन गया अभी बोला था एक में एक और जोड़ेंगे तो कितना होगा दो में एक और जोड़ेंगे तो कितना होगा तीन में एक और जोड़ेंगे तो कितना होगा चार ठीक है अब ऐसे ही हमने एकाई को जोड़ा अब हम दहाई को भी जोड़ सकते हैं जोड सकते हैं कि नहीं? अच्छा, ये हमें पता चल गया कि एक दहाई में कितनी चीज़े होती हैं? दस, कितनी होती हैं? दस! यानि आथ सब के पास कितनी कितनी गोली हैं? दस! दस को हम क्या बोल सकते हैं? एक दहाई, एक नहीं एक दहाई बोल सकते हैं, ठीक है, तो अब सत्य प्रकाश के पास एक दहाई गोलिया हैं, यानि कि दस, ठीक, दिलशाथ के पास कितनी गोलिया हैं, एक दहाई, यानि कितनी हो गई, दो दहाई, दो दहाई यानि कि बीस, दस इसके पास, दस तुम्हारे पास 20 हो गई ठीक है अब दो दहाई में एक दहाई और जोड़ेंगे तो कितने दहाई बन जाएंगे तीन दहाई बन जाएंगे और तीन दहाई मतलब कितने तीस ठीक फिर तीन दहाई में एक दहाई और जोड़ेंगे तो कितने दहाई बनेंगे चार दहाई बनेंगे ठीक है चार दहाई में एक दहाई और जोड़ेंगे तो कितने बनेंगे पांस दहाई पांस दहाई में एक दहाई और जोड़ेंगे तो कितने बनेंगे छे दहाई छे दहाई छे दहाई में एक दहाई और जोड़ेंगे तो कितने बनेंगे तो आप लोग 8 हो ना यानि जब एक में एक दहाई में 10 हैं तो 8 दहाई में कितने हो गए 80 कितने हो गए तो आप लोग की अगर मैं सारी गोलियां एक साथ गिनू तो 80 गोली होंगी तो आप चलो जड़ा गिन के देखते हैं किसको सो तक की गिनती आती है ठीक है तुमको भी आती तुमको भी आती चलो भाई दिलशाथ तुम इनकी गोलियां गिनना शुरू करो दस हो गई ना फिर ग्यारा से अपनी गिनो ग्यारा बारा तेरा चौदा पंडरा सोला सत्रा थारा नीस बीस बीस आप इक्केस से खुशी की गिनो 31 से शुबं सानिया की गिनो चालिज के बार एक तालिज से गिनो गिननना शुरू को यहां से इनकी गिनो 24, 35, 36, 37, 88, 89, 80 तो से क्या पता चला? मैंने बोला था न, आठ बच्चो के पास जब हर बच्चे के पास एक दाहाई, एक दाहाई एक दाहाई गोलिया है तो आठ बच्चो के पास कितनी हो गई? 80 अगर नौ बच्चे होते, तो कितनी हो जाती? नब्बे और दस बच्चे होते सो समझें क्यों क्योंकि हर बच्चे के पास कितनी गोलिया है एक दहाई और एक दहाई में कितनी गोली होती है दस अब अगर मैं इसकी जगे एकाई रखवा थी ठीक है अगर मैं दस की जगे मैं कहती है सब लोग एक एक गोली रखो इतनी हो जाती कुल आठ हो जाती है ना लेकिन मैंने कहा था एक दहाई एक ही काई तो बोला नहीं था तो यानि सब के पास जादा आ गई तो अब हम क्या करेंगे ग्यारा कैसे बनेगा दस में अगर हम एक और जोड़ दें और एक क्या जोड़ें एक दहाई जोड़ें या एक इकाई जोड़ें एक दहाई में एक दहाई में एक दहाई जोड़ेंगे तब तो बीस हो जाएगा है ना आप देखो सत्य प्रकाश की हैं दस गोलिया ये यहाँ हो गया और मैंने बताया था सको कि इकाई वाला हाथ कौन सा होता है इकाइ वाला हाथ और दहाई वाला हाथ कौन सा होता है very good तो अब बताओ तुम्हारे ये जो ये कौन सा हाथ है एकाई वाला तो एकाई किदर है ये और दहाई वाला हाथ दिखाओ दहाई वाला हाथ ये है तो दस इधर रखी है तो एक दहाई एक एकाई कितना होगा जारा दस एक जारा अब मैंने इसमें दो एकाई रख दिया तो अब क्या होगा एक दहाई दो एकाई दो एकाई दस दो बारा अब ऐसे ही एक और एकाई रख देती हूं तेरा हो गया लेकिन पहले सीखने दो अभी रुख जो इन लोग को नहीं आता है ना दस रखे हैं तो हमें दस भी बोल सकते हैं और एक दहाई भी बोल सकते हैं तो हमें एक दहाई बोलेंगे एक दहाई आसान होता है है ना एक दहाई तीनिकाई तेरा ठीक है भाई अब ये कितना हो गया चौदा चौदा हो गया ठीक है अब कितना हो गया अब मुझे कितनी इकाई है और कितनी दहाई है एक दहाई और पांच इकाई और कौन से हाथ की तरफ होता है अब मैं सबसे बोलूँगी कि इकाई वाले हाथ पे एक गोली उठा के रख लो डिबे में से अच्छे बच्चों ये बताओ अपना इकाई वाला हाथ दिखाओ मैंने बताया था ना इकाई वाला हाथ कौन सा होता है जिससे हम लिखते हैं किस हाथ से लिखते हो तुम लोग ठीक है यानि कि दायना हाथ दायना हाथ कौन सा होता है दायना इकाई वाला हाथ कौन सा होता है इकाई वाला और बाया हाथ उठाओ जिससे हम लोग नहीं लिखते हैं दहाई वो हो गया दहाई वाला तो आप देखो अपने अपने दहाई वाली जगे तुम लोगों ने क्या रख रखा है दस गोली को गठर चीक और इकाई की जगे एक गोली रख दिये है अब मैं जितनी इकाई बोलोगी उतनी उठाके अपने इकाई के इस्थान पर रख देना है तो आभी तुम लोग पाऊ कितनी गोली हैं कुल गोली हाँ मिलाकर 11 है ना तो अगर इसको हमें इकाई दहाई करके बताना है तो कैसे बताओगे एक दहाई अब हर बच्चा एक गोली और उठाएगा डिब्बे में अब बताओ एकाई कितने है और दाहाई कितने है कैसे पढ़ेंगे एक दाहाई दो एकाई दस दो बारा अब एक गोली और उठाओ एक गोली और उठाओ और अपनी एकाई में जोड़ लो एकाई कितने है एकाई में तीन और दाहाई कितने है एक तो कैसे पढ़ेंगे एक दाहाई तीन एकाई तीन तेरा दस तीन तेरा चलो अब एक गोली और उठा लो और अपने एकाई में रख लो तुम बताओ बिटा एकाई वाला हथ कौन सा है? ये तो एकाई की तरफ कितनी गोली रखी है? वेरी गुड़ ताली बड़ा इसके लिए खाश एकाई कितने है? चार दहाई कितनी है? वेरी गुड़ दिलशाद दहाई कितने है? एक एकाई कितने है? वेरी गुड़ शालनी एकाई कितने है? चार और दहाई? एक एक दहाई हाँ भाई रागनी एकाई कितने है? चार और दहाई? एक छीक है शुबम दहाई कितने है? एक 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 हम उसमें एक एक छंडी लगाते जाएंगे और आगे की संख्या बनते जाएगी एक तहाई की एक लड़ी में अगर डाली छंडी एक तो वो बन गई दस एक क्यारा एक दहाई की एक लड़ी में अगर डाली छंडी दो तो वो बन गई दस दो बारा एक दहाई की एक लड़ी में अगर डाली छंडी ती तो वो बन गई दस ती तेरा पिंकी क्या तुम बता सकती हो एस दहाई में चार पांच और छे इकाई जोड़ेगे तो क्या बनेगा तो बच्चों आप लोग को समझ में आ रहा हैं लाल वाली लड़ी में कितनी लाल जंडिया हैं दस कितनी हैं अब पीली वाली कितनी हो चुकी हैं तीन यानि कि दस तीन तेरा हो चुका है और दस का मतलब क्या होता है एक दहाई तो एक दहाई तीन एकाई दस तीन तेरा तेरा के बाद क्या आएगा चौदा को कैसे लिखेंगे काई दहाई करके एक और चार तो एक क्या होगा दहाई की इकाई दहाई एक दहाई चार इकाई तो दस तो लाल जड़ी जंडी पहले से ही है लाल जंडी दस पहले से ही है हमें अब कितनी पीली जंडी लगानी होगी एक और लगानी होगी तीन पहले से हैं कि नहीं है अब एक और लगा देंगे तो बन जाएंगी वो चार जैसे वो बनेंगी चार तो हो जाएगा दस चार चोदा फिर एक और जंडी लगाएंगे तो क्या बन जाएगा पंद्रा दस पांच पंद्रा दस छे सोला तो आप देखते हैं हम लोगों ने सही जवाब दिया है कि नहीं हाँ ये तो बहुत आसान है दस चार चौदा दस पांच पंद्रा दस छे सोला अरे वाँ तुम तो संख्या के पैटन को समझ गई हो मिनि अब तुम बताओ कि एक सहार में साथ आठ और नौई काई जुड़ जाएं तो कौन सी संख्या बन जाएगी बच्चों क्या तुम बता सकते हो कि आब कौन सी संख्या आएंगी ठीक है अब आप लोग बताओगे दस छे सोला तक हो गया ठीक है अब एक दहाई में अगर हम साथ इकाई जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक दहाई में आठ एकाई को जोड़ेंगे तो कितनी संख्या हो जाएगी 19 कैसे हो जाएगी 10,9,19 और 19 के बाद क्या आता है तो 20 को हम कैसे एकाई दहाई में पढ़ेंगे 2 और 0 ठीक है 2 क्या होगा एकाई की दहाई दहाई होगा 2 दहाई 0 एकाई 20 वेरी गुड चलो अब देखते हैं हम लोग का जवाब सही है हाँ ये संख्याय होंगी 10,7,17 10,8,18 10,9,19 देखो संख्या की पैटर्न कितनी आसान और मज़ेतार है हाँ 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 इस तरह एक दहाई में जब 10 एकाई दाली तो वो बन जाएगी 20 हमारे पास अब दो लड़िया हो गई हाँ हाँ पुलिए ओ была क्या दूच अबूला हाँ हो बन जाएगी 20